जय माता दी दोस्तों, आज आपका ये दोस्त RAKESHBANSAL आपके साथ SHARE करेगा three PSU stocks with upside potential of up to 50%। बेहतरीन टेक्निकल पैटर्न है। देखिए तीनों के तीनों लार्ज कैप, तीनों के तीनों PSU stocks, high dividend yield. देखिए 2021 में कोई हाथ नहीं लगा रहा था आईटीसी को, आज आईटीसी के पीछे लोग भाग रहे हैं। 2023 is not going to be an easy task for STOCKMARKET, मतलब कि STOCK स्पेसिफिक मार्केट रहेगा। तो निहायत ही मतलब कि मैं अपनी तरफ से तो कोहिनूर हीरे आपके लिए ढूंढ के लाया हूं। तो शुरू करता हूं इन STOCK पिक्स के साथ। तो जो पहला STOCK पिक है वो है गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया, गेल। आप ये देखें गेल का चा प्राइस चल रहा है 103 का, डिविडेंड यील्ड है यहां पर 6.35% की। और सबसे पहले डिस्क्लेमर, मैंने STOCK 91, 93 के अराउंड लिया हुआ है और पहले भी आप लोगों के साथ डिस्कस किया हुआ है कि I am holding for, मतलब कि लंबी अवधि के लिए। बट होता क्या है, लोग होल्ड नहीं कर पाते, बार बार पूछते रहते हैं। मैंने SHARE करा उसके बाद भी पूछते रहते हैं, जैसे रिजल्ट आया नीचे गया ऊपर नीचे तो STOCK होगा। ऐसा कोई किसी के पास रामबाण नहीं कि STOCK आपकी मतलब कि एक बार खरीदने के बाद आपकी खरीद के नीचे ना आए। सबसे बढ़िया चीज होती है बाय एंड होल्ड, बट यहाँ पे सब लोग मोमेंटम चेस कर रहे हैं, तो मोमेंटम के नजरिए से गेल निकाल के लाया हूं। देखो सबसे पहले तो गेल का आप मंथली चार्ट देखो, ये मंथली चार्ट है इसका गेल का। और यहां पर अगर आप गेल को देखते हो, ये ऑल टाइम हाईज हैं इसके 130 रुपीज के, ठीक है। ये बनाए थे इसने 2018 में, उसके बाद से STOCK करेक्शन में 2018 में हाईज लगे। देखिए आराम से चार्ट को समझें, ये 2018 पे हाईज लगे। अब क्या ये आपको मंथली चार्ट पे राउंडिंग बॉटम लग रहा है कि नहीं लग रहा है, मैं आपसे पूछता हूं, ठीक है। अगर आपको नहीं लग रहा है तो भैया एक बार चार्ट को उल्टा कर लो, राउंडिंग टॉप लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ये चार्ट को उल्टा करके लग रहा है कि नहीं लग रहा है कि ये लेवल्स आ जाएंगे 128, 130 के, ठीक है। आपको अब हमारा मकसद तो चार्ट सीधा करना है, आपको राउंडिंग बॉटम दिख गया होगा, ठीक है। अब क्या है, इस चार्ट को वीकली कर दो। अब आप चार्ट को वीकली करते हो तो क्या आपको यहां पर क्लैरिटी के साथ सीरीज ऑफ राउंडिंग बॉटम नहीं दिख रहे हैं? ये राउंडिंग बॉटम, ये राउंडिंग बॉटम, ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है?
देखो दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है भैया, ऐसे सीरीज ऑफ राउंडिंग बॉटम बन रहे हैं तो हाई प्रोबेबिलिटी है भैया ये वाले लेवल्स तोड़ देगा ये, ठीक है, ये हाई प्रोबेबिलिटी है, सब लेवल्स टूटेंगे और अल्टीमेटली, अल्टीमेटली मुझे लगता है ये वाले लेवल्स भी टूटेंगे जिस तरीके का टेक्निकल स्ट्रक्चर है 130, 133 के। मेरे देखिए 3 साल के टारगेट तो 300 रुपीस के हैं यहाँ पर, बट इनिशियली मुझे लगता है 130 के लेवल्स टूटेंगे। 150 प्लस, 150 प्लस ये STOCK जाने का दमखम रखता है। तो जो पहली STOCK पिक है वो है गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया, जो मुझे काफी स्ट्रांग लग रहा है। दूसरा जो STOCK पिक है वो है O N G C, oil and natural gas corporation of India. और यहाँ पर अगर आप देखें तो डिविडेंड यील्ड सबसे ज्यादा है, 6.9% की डिविडेंड यील्ड आती है। ये तो देखिए मंथली चार्ट खुला हुआ है आपके सामने, यहाँ पर आप देखें वीकली चार्ट, पहले मंथली चार्ट ही दिखा देता हूं आपको भैया। ये भी टॉप आउट हुआ था दिसंबर 2000, सितंबर 2014 में, 300 प्लस रुपए के भाव थे, 300 प्लस रुपए के भाव थे। सिंपल सा चार्ट है यार, देखो ये भाव थे, आप ना सिंपल सा चार्ट देखो, ये वाले दाम थे, ठीक है, और ये वॉल्यूम था यहाँ पर। अभी देखो यार मैक्सिमम वॉल्यूम यहां पर हुआ है, इतना माल पी लिया है भैया, माल पी लिया है। आप समझो चीज को, यहां पर क्या है कि मेरे को लगता है ये माल पी लिया भैया, पूरा माल इकट्ठा हो गया है यहाँ पर। ये एक बड़ा बेस है, बाय ऑन डिप वाला STOCK है और टेक्निकली देखो तो 210 पहला हर्डल आता है। और क्यों नहीं ये STOCK दोबारा से 300 रुपए जा सकता है, क्यों नहीं ये STOCK 300 रुपए जा सकता है? इतना वॉल्यूम हुआ है यहां पर, आप देखो। अब ये लाइंस को हटाते हैं, कंफ्यूजन होगा आप लोगों को, इसको करते हैं वीकली। ये देखो ना, इतनी रैली में इतना माल लिया गया है, ये देखो यहां पर आप, ये कोई निकला थोड़ी ना है, ये देखो ना इतना ये जो रैली आई है, ये जो इस रैली में इतना जो ये जो वॉल्यूम हुआ है, ये निकला थोड़ी ना अभी। बेहतरीन टेक्निकल स्ट्रक्चर है और इसको भी एक बार इन्वर्स करके देख लो आप भैया। इमीडिएटली तो लगता है कि भैया 155 का 177, बट मेरे टारगेट्स 225 से 240 के टारगेट्स हैं। और यहाँ पर आप मंथली चार्ट देखो तो इजीली लगता है कि भैया 200 रुपए के लेवल्स क्रॉस करेगा एक बार। ये तो भैया मार्केट है, जो चीज चलती है मोमेंटम आता है, सब लोग उसको चेस करते हैं। सीधा चार्ट करते हो तो 175, 177 दिखता है, इनवर्स दिखता है तो 205 के लेवल्स दिखते हैं, बट मुझे इजीली लगता है 225, 240 के लेवल्स यहां पर देखने को मिलेंगे, यहां पर देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको तीसरा चार्ट बताऊं उससे पहले मैं बताना चाहता हूं कि देखिए हमारा जो परफॉर्मेंस है और फ्यूचर्स में भी हम थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हैं इस बार।
मंथ फर्स्ट अप OPTION में पहली बार, मतलब कि continuous back to back profit देने के बाद पहली बार आठ नौ हजार के करीब का LOSS आया है। और मेंटरशिप इज रॉकिंग। देखिए मेंटरशिप में जो जो चीज बता रहे हैं डेली, मतलब कि उसका अपडेट SHARE किया जाता है, हैंड होल्डिंग के साथ मेंटरशिप हो रही है। और मेरी हर एक से गुजारिश है, देखिए वहां इंडेक्स, STOCK स्पेसिफिक सब कुछ मिल रहा है और दाम बिल्कुल भी नहीं बढ़ाया है। तो क्वेरी सेशन के लिए आप सब लोग YouTube Membership में आ जाएं, जो भी मेंटरशिप वाले हैं। दाम आइडियली तीन हजार रुपए का होना चाहिए और यहाँ पे मेंटरशिप मिल रही है विद हैंड होल्डिंग। तो आप सबसे गुजारिश है कि YouTube Membership पे आ जाएं, फॉर लाइव स्ट्रीम के अंदर आप सवाल जवाब भी पूछ पाएंगे अपने। और इट्स, इट्स रॉकिंग है एकदम, मेंटरशिप इज रॉकिंग। और जो थर्ड पिक मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए, देखिए थर्ड पिक है एनटीपीसी, अगेन अ PSU STOCK, और यहाँ पे डिविडेंड यील्ड है 4.14% की डिविडेंड यील्ड है और पैटर्न बहुत बढ़िया है। देखिए ये है एनटीपीसी का टेक्निकल चार्ट। पहले तो देखिए इसका मंथली चार्ट देखें आप, मंथली चार्ट देखेंगे तो ये दिसंबर 2009 में टॉप आउट हुआ था, तब 198 के दाम थे, और ये इसके 2008 में 212 के दाम थे, और किसी जमाने में 240 के दाम भी गए हुए हैं, किसी जमाने में 240 के दाम भी गए हैं। और वीकली चार्ट अगर आप देखें, देखिए यार सिंपल सी चीज है, सिंपल सा गणित है, कोई एग्जॉटिक टूल जो है ना वो पैसे बना के नहीं देता, सिंपल टूल्स पे पैसा बनता है। तो ये देखो आप एनटीपीसी का चार्ट, यहां पर अगर आप देख रहे हो तो ये भैया एक राउंडिंग बॉटम बन रहा है, और नहीं समझ में आ रहा है तो इन्वर्स कर लो भैया, rounding bottom, rounding top, inverse chart देख के समझ में आते हैं। और जिस तरीके का ये टेक्निकल चार्ट है भैया, ये तो मंथली कर दिया भाई, मुझे तो लगता है ये लेवल्स भी तोड़ेगा, 200 के लेवल तोड़ेगा। STOCK is heading toward 250, 250 के लेवल्स की तरफ stock is marching, northward march है, तो नॉर्थवर्ड है तो चार्ट को सीधा कर लिया, चार्ट को वीकली कर दिया। तो ये है इसका टेक्निकल चार्ट, 171 के अराउंड चल रहा है, मेरे टारगेट्स हैं 250 के। तो देखिए ये हैं आज तीन STOCK पिक्स मैं आपके लिए निकाल के लाया हूं, गेल, ओएनजीसी, एनटीपीसी। और अगर आपको मेरा कंटेंट, मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please do like and share my video. मेरे को सब्सक्राइब फॉलो नहीं कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और फॉलो भी कीजिए, और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन पे जरूर SHARE कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, अपना प्यार और स्नेह यूं ही बनाए रखिए, फिर मिलेंगे। Thank you.